कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं प्रदेश के पूर्व कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने षड्यंत्र पूर्वक धनबल के आधार पर एक सफल कमलनाथ सरकार को गिराने के सौ दिन पूर्व होने पर इस मध्य प्रदेश के लोकतंत्र की हत्या के काले दिवस के रूप में मनाने का ऐलान किया है।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं प्रदेश के पूर्व कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने षड्यंत्र पूर्वक धनबल के आधार पर एक सफल कमलनाथ सरकार को गिराने के सौ दिन पूरे होने पर इसे मध्य प्रदेश के लोकतंत्र की हत्या के काले दिवस के रूप में मनाने का ऐलान किया। वर्मा ने कहा कि मध्य प्रदेश की जनता यह जानती है कि किस तरह भाजपा के लोगों ने प्रदेश की पीठ पर छुरा घोपा तथा सफलतापूर्वक चल रही एक जनहितैषी कमलनाथ की कांग्रेस की सरकार को पैसों से खरीद फरोख्त करके गिराने का घिनौना षड्यंत्र किया। वर्मा ने कहा कि इसे लोकतंत्र की हत्या कहते हैं। लोकतंत्र के हत्यारों को इस प्रदेश की जनता जवाब देगी और आने वाले चौबीस विधानसभा चुनाव में लोकतंत्र के हत्याओं को यह बता देगी कि ऐसे लोगों को जनता कभी माफ नहीं करती। अपने संदेश में उन्होंने प्रदेश की जनता से और सभी कांग्रेस जन से आह्वान किया कि कल तीस जून को लोकतंत्र की हत्या के सौ दिन पूरे होने पर काले दिवस के रूप में मनाएं और लोकतंत्र की हत्या करने वाले और जनमत को धोखा देने वाले लोगों को करारा जवाब दें।
हम लोकतंत्र की हत्या का सौवां दिन काले दिवस के रूप में मना रहे हैं। मध्य प्रदेशवासी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किस तरह प्रदेश के पीठ में छुरा घोपा, एक सफल कांग्रेस की कमलनाथ जी की सरकार को पैसे से खरीद के गिराने का षड्यंत्र रचा। ये लोकतंत्र की हत्या मानी जाती है। लोकतंत्र के हत्यारों को जवाब देगी इस प्रदेश की जनता। चौबीस उपचुनाव विधानसभा के हैं। इन चौबीस विधानसभा के उपचुनाव में जनता बता देगी कि जो लोग लोकतंत्र के हत्यारे हैं, संविधान की हत्या करना चाहते हैं, ऐसे लोग, गद्दार लोगों को हम कभी माफ नहीं करेंगे। सारे कांग्रेस जन, सारे प्रदेशवासी तीस जून को इस लोकतंत्र की हत्या का काला दिन मनाएंगे।